हलो एडिवन दिस इस डॉक्टर अनुज कुमार और स्टुडेंट्स मैंने आपको पी आई के तीन मैथर करा दिये हैं आज मैं मैथर फोर को डिसकस करने वाला हूँ आपके साथ मैथर फोर का व्यूज होगा ठीक है यदि आपको डिफरेंशल इक्वेशन जो दी है उसमें ज वेल्यू एकी पाउर एक्स और कोई एक्स का फंक्शन हो जाए तो जो इसका हमारा प्याई निकलता है उसका फोर्मूला होगा वन अपन एफडी ऐसे ही लिखेंगे जैसे हम प्याई निकालते है एकी पाउर एक्स वी एक्स ओके फिर यहां पर रूल क्या लगेगा इसको जहां से समझेए यहां पर जो रूल लगता है वो यह होता है कि पहले हमें क्या करना है यहां पर जो एक्स का कोफिशेंट एकी पाउर एक्स है इसमें एक्स का कोफिशेंट जो ए है वो हमें डी को डी प्लस एकी जगा पर रखना होता है हम क्या करेंगे इसमें एकी पाउर AX को back side ले जाएंगे और पूरे function में D की जगा पर D plus A लिख देगे क्या करते हैं कि D की जगा पर D plus A लिख देंगे और E की power AX को back side ले जाएंगे मतलब E की power AX का काम यहाँ पर finish हुआ E की power AX के लिए हमने क्या किया D की जगा पर D plus A हमने put किया और यहाँ पर VX बचा रहे जाएगा ठीक है तो मैंने यहाँ पर लिख दिया कि put D equal to D plus A and take E to the power AX backside तो हमें क्या करना है E की power AX को backside ले जाना है और D की जगा पर D plus A put कर देना है फिर यह जो हमारे VX के लिए बनेगा VX हमारा कुछ भी हो सकता है sin X goes X है ना या polynomial कुछ भी हमारा है हो सकता है यह पुराने ही method बनेगे आपके जो मैंने कराए थे तीन method मैंने कराए है तीनों में से कोई भी method यहाँ पर यूज हो सकता है VX के लिए वो मैं लिखते देता हूँ and solve and solve 1 upon FD plus A VX और जो VX के लिए हम solve परेंगे वो previous method यूज होंगे previous methods तीन method मैंने आपको बताए है उन तीनों में से कोई भी एक method यहाँ पर लगेगा और VX के लिए solve आप इचिली कर दो तो यह होता है हमारा method नमबर 4 जिसमें हमें क्या होता है एक तो E की पाउर AX दिया होगा और इसके साथ में कोई X का function दिया होगा यदि E की पाउर AX और साथ में X का function दिया है तो method आपको clear हो गया होगा कि पहले हम D को D plus A रखते है और इतना काम करते ही E की पाउर AX को back side ले जाएंगे और फिर VX के लिए previous method यूज करेंगे इसके लिए example देखिए आप जैसे कि मैंने example number 1 यहाँ पर consider किया ठीक है example 1 मैंने consider किया है D square solve करना है हमें से D square plus 6D plus 9 Y equal to E की पाउर माइनस 3X upon X की पाउर 3 यह question हमारा AQTU में आ रखा एक बार 2009 इंपोर्टन क्यूशन है सबसे पहले तो आप solution में auxiliary equation बनाकर CF निकालेंगे जैसे पहले भी ही आपने here auxiliary equation is D square plus 6D plus 9 equal to 0 इससे आपको मिलेगा D plus 3 का whole square equal to 0 तो यहाँ से D की value आएगी minus 3 minus 3 तो जब दो real और equal loot हमारे आते हैं तो CF होगा C1 plus C2X और E की power minus 3X फिर हमें यहाँ पर find करना है PI और PI को निकालने के लिए हम क्या करेंगे 1 upon D square plus 6D plus 9 और जो equal में लिखा है equal में लिखा है E की power minus 3X और into में sorry upon में X की power 3 जिसको मैं लिख सकता हूँ 1 upon X की power 3 तो पहचान आपको हो गई होगी एक तो E की power AX की form में आपको दिया है और into में एक X का function दिया है जो की हमने उपर rule बताया आपको यदि दो function इस तरह multiply में आते है तो method 4 लगता है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ अभी और इसको हम क्या करेंगे पहले D को sorry नीचे जो function है D का इसको हम D plus 3 का square लिख लेंगे E की power minus 3X और into में ये जो VX है ये 1 upon X की power 3 होगा जिसको आप उपर ले जाके X की power minus 3 भी लिख सकते हो ओके अब जो rule मैंने बताया है वो क्या था rule ये था कि D की जगह पे D plus A रख देंगे है ना put कर देंगे यापर D की जगह पे D plus A और A की value है यापर minus 3 D की जगह पे D minus 3 रख देंगी तो आपको मिलेगा ये D minus 3 plus 3 की power 2 square S हो रही है है ना और D को D plus A रखते ही E की power minus 3X का का काम finish इसको हम ले जाएंगे back side और यहाँ पर जो बचेगा वो VX बचेगा यानिके X की power minus 3 अब ये बचा हमारा E की power minus 3X 1 upon D square X की power minus 3 और 1 upon D square का मतलब है कि X की power minus 3 का दो बार integration E की power minus 3X है ना एक बार integration करोगे तो X की power minus 3 का integration होगा X की power minus 2 upon minus 2 फिर जब इसका दो बार integration करोगे तो X की power minus 2 का integration होगा X की power minus 1 upon minus 1 तो नीचे प्लस 2 हो जाएगा तो ये हमारा आज का final answer हो जाएगा PI के लिए ठीक है तो last में हम general solution लिख देंगे hence general solution is y equal to cf plus PI और cf आपका था c1 plus c2x e की पावर 3x है ना minus 3x sorry e की पावर minus 3x और plus PI की value है 1 upon 2 और e की पावर minus 3x upon x तो ये हमारा जो है यहाँ पर general solution हो जाएगा differential equation के लिए तो ये होता है हमारा method number 4 इसके एक दो question ओर दे किया important question ही consider करते हैं पहले ऐसे ही आपका एक question exam में ओर आया था कि find PI दो नमबर में आया था है कि हमें PI find करना है 4 इस differential equation के लिए 1 की पावर a x f double dash x ये दो तीन बार दो नमबर में आ चुका है question 1 के टी यू 2013 में भी ये आया था और अगर इस question की बात करें तो साथ पहचान हो गई होगी कि e की पावर a x और 1 x का function तो इसमें method 4 लगेगा है ना तो यदि आप यहाँ पर solution में PI find करोगे तो PI के लिए 1 upon d minus a का whole square और ये e की पावर a x और f double dash x लिखा पहले हमने फिर रूर ये कहता है कि d को d plus a से replace कर दो d को d plus a से replace कर दो और इतना काम करते ही e की पावर a x को back side ले जाओ और जब आप ऐसा करोगे तो e की पावर a x दो back side रहेगा और ये मिलेगा आपको 1 upon d square f double dash x और 1 upon d square का मतलब होता है दो बार integration जब एक बार करोगे तो ये f dash x हो जाएगा और दो बार करोगे तो ये f x आपको मिलेगा function क्योंकि differentiation integration हट जाता है तो यही इसका pi हो जाएगा ओके next example देखिए next example है आपका solve d square minus 2d plus 1 y is equal to e की पावर x sin x इसमें मैं इसको solve करना है ये question आपका 2016 और 17 दो बार आ चुका है ओके तो फर्स्ट मैथड कही है क्योंकि फर्स्ट मैथड ये कहता है कि e की पावर x होगा और into में vx होगा तो ये फॉर्ट मैथड कही होगा तो इसके लिए अगर solution की बात करें बिल्कुल सेम आपको करना है सबसे पहले तो auxiliary equation find करनी है और जो auxiliary equation है यहाँ पर d square minus 2d plus 1 equal to 0 है जिसको solver के 2 equal root आएंगे 1,1 तो cf आप लिखतेंगे c1 plus c2x और e की पावर x फिर हमें यहाँ पर p.i.e. find करना है और अगर p.i.e. की बात करें तो 1 upon d minus 1 का square direct minus square form में लिख दिया उसको और e की पावर x sin x तो rule हमें यह कहता है कि d की जगा पे d plus a put करेंगे और यहाँ पर a की value है 1 जो x का coefficient है तो d की जगा पे d plus 1 हम यहाँ पर put कर देंगे यदि d की जगा पे d plus 1 put करते हो तो यह आपको यह मिलेगा और इतना काम करते ही e की पावर x का काम finish इसको back side ले जाएंगे अब हम solve करेंगे sin x के लिए तो e की पावर x और यह मिला 1 upon d square sin x और आपको sin x के लिए method number second में मैंने बताया था कि put करते है d square को minus a square a की value यहाँ पर 1 है तो d square को minus 1 लख जाएगा तो answer आगया हमारा solve करेंगे मिला minus e की पावर x sin x और last में cf pi को हम चोड़ देंगे तो general solution मिल जाएगा y equal to cf plus pi and it means c1 plus c2 x e की पावर x minus e की पावर x sin x यही हमारा general solution हो जाएगा ठीक है तो यह हमारा होता है method number third एक दो question और देखते हैं इसके हम example number four example four में हमें solve करना है d square minus 2d plus 5y equal to e की पावर 2x cos x को और इसको solve करने के लिए हम पहले हाँ पर auxiliary equation बनाएगे जो बनेगी here जो auxiliary equation हमारी यहां पर बनेगी वो होगी d square minus 2d plus 5 equal to 0 तो स्री दरह चारे से solve करना पड़ेगा minus b plus minus b square minus 4 a c 3 upon 2 into 1 और यदि आप इसको solve करते हैं तो आपको यह मिलेगा 4 minus 20 यानिके minus 16 under root minus 1 का मतलब आही हो जाएगा तो 2 plus minus आयोटा और यह आपको 4 मिलेगा upon 2 and after that you will get the complex root one pair तो cf हम लिख देंगे complex root के according cf क्या होता है e की पावर alpha x और c1 cos beta x plus c2 sin beta x यह हमारा cf हो जाएगा अब हमें यहां पर find करना है pi अगर pi के हम बात करें तो pi हमारा निकलेगा किस तरीके से d square minus 2d plus 5 और e की पावर 2x cos x जो equal में लिखा है simple सी बात है e की पावर ax vx type का यह question है तो इसमें method number हमारा 4 लगेगा method 4 यह कहता है कि d को d plus a से replace कर दो a की value है यहां पर 2 तो d को d plus 2 से हम रिप्लेस कर देंगे और d को d plus 2 से replace करते ही d को जहां जहां पर d है आपर मैं d plus 2 रख देता हूँ और d को d plus 2 रखते ही e की पावर 2x का काम खतम हो जाएगा इसको हम पीशे ले जाएगे अब solve करेंगे हम cos x के लिए तो यह मिलेगा आपको e की पावर 2x cos x के लिए ऐसे ही solve करेंगे जैसे आपने जैसे आपने पुराने methods में सीखा है जब इसको आप solve करेंगे तो यह मिलेगा आपको 1 upon d square plus 4 d plus 4 minus 2 d minus 4 plus 5 cos x और जब आप इसको solve करते हैं तो यह मिलेगा d square plus 2 d plus 5 और यह cos x तो आपने sin x cos x के लिए rule number second पढ़ा है second rule में आपने पढ़ा है कि हम क्या करते हैं d square को minus a square से replace करते हैं a की value यहाँ पर 1 है तो d square को minus 1 हमें रखना पढ़ेगा यदि आप d square को minus 1 रखते हो तो कुछ इस तरीके से आपको मिल जाएगा cos x फिर e की power 2 x तो बाहर रहेगा और यह मिलेगा आपको 2 d plus 4 और 2 d plus 4 में से भी हम 2 को मल ले लेंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा d plus 2 और चुकि हमें नीचे d square बनाना होता है तो मैंने आपको बताया था e की power 2 x अपों 2 बाहर रहेगा उपर d minus 2 रहेगा नीचे a plus b, a minus b का जब formula बनेगा तो यह a square minus b square बनेगा आपका cos x फिर यहाँ पर d square को हम minus 1 रखतेंगी यदि आप d square को यहाँ पर minus 1 रखतेते हो तो minus 1 minus 4 cos x और यह value बनेगी आपकी total minus 5 into 2 e की power 2 x upon minus 10 और d minus 2 cos x अब हम cos x को जब अंदर लेकर जाएंगे तो minus 1 upon 10 e की power 2 x d का मतलब होता है cos x का differentiation मतलब sin x और minus 2 cos x minus हम यहाँ पर बाहर ले लेंगे common तो 1 upon 10 e की power 2 x और यह sin x और plus 2 cos x मिलेगा ठीक है फिर general solution आप जानते है कि y equal to cf plus pi होगा hence general solution is y is equal to cf plus pi और cf हमने जो निकाला था यहाँ पर वो हमारा आया था e की power x c1 cos 2 x plus c2 sin 2 x और pi हमने निकाला है plus k1 upon 10 e की power 2 x sin x और plus 2 cos x ठीक है तो यह हमारा आसमे general solution हो जाए तो यह हमारे method 4 की बहुत easy questions है अगर आपको पुराने 3 method आते हैं तो यह आराम से हो जाता है कोई इसमें जादा बड़ी बात नहीं है example number 5 आप यहाँ पर देखिए example 5 में हमें solve करना है d2y upon dx square minus 2dy upon dx plus y equal to x square e की power 3x तो अगर बात करें cf की तो cf तो यहाँ पे simply निकल ही जाएगा है ना cf तो आप अपने आप भी निकाल सकते है here auxiliary equation बनेगी d square minus 2dy plus 1 y equal to x square e की power 3x तो जो auxiliary equation बनेगी हमारी यहाँ पर एक given है here auxiliary equation is जो y का coefficient है उसको हम 0 के equal रखतेंगे तो d minus 1 का square मिलेगा तो d की दो value से हमा जाएगी 1 1 तो cf हमारा होगा c1 plus c2 x और e की power में x अब हमें यहाँ पर find करना है pi और pi को find करने के लिए 1 upon fd d square minus 2d plus 1 d square minus 2d plus 1 यानि कि हम इसको d minus 1 का whole square भी लिख सकते हैं और equal में आपको दिया है x square e की power 3x चुकि हमें यह method लगाना है तो हमने इसमें नीचे square form में लिख लिया उससे e जी पढ़ता है d minus 1 का whole square e की power 3x को मैंने पहले लिखा और vx का यहाँ पर काम करेगा x square तो method हमें यह कहता है method number 4 कि d को d plus a से replace कर दो a की value यहाँ पर 3 है तो d को d plus 3 से replace कर देंगे और d को d plus 3 से replace करते ही e की power 3x का काम खतम इसको पीछे ले जाएंगे इन्टू में x square अब x square के लिए हमें solve करना है e की power 3x 1 upon यही आपको d plus 2 का whole square इन्टू x square में लिए अब अगर आपको थोड़ा सा ध्यान हो तो मैंने आपको बताया था कि जब हम method third में कि जब हम हमें x का polynomial या x की force में कुछ दिया है तो हम उसमे method third यूज करते है और उसमें मैंने expansion method से आपको बता रहा है चार formula यूज करते है तो यहाँ पर formula लगाने के लिए हमें two common लेना पड़ेगा नीच से जब two common लेंगे तो बाहर आके square की वज़े से वो four हो जाएगा और यह मिलेगा आपको one plus d upon two की power minus two और x square तो formulas में यूज होगा जो मैंने आपको बताया था one plus z की power minus two equal to one minus two z plus three z square minus four z की power three plus dot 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 यह formula यूज करेंगे और z का यहाँ पर काम करेगा d upon two तो z की जगा पे हम d upon two रख देंगे और इस formula को expand करतेंगे one minus two z यहनिके d upon two plus three z square यहनिके d square upon four और minus four d की power three upon eight plus dot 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 और यह x square जब x square को अंतर लेके जाएंगे तो आपको पता है कि तीन बार में इसका differentiation जो है zero आएगा है ना तो केवल हमें इन तीन ट्रम से value मिलेगी जिसको में yellow color से highlight करता हूँ तो जिस से value मिलेगी उसको हमें ध्यान से solve करना है x square की one के साथ multiply करेंगे x square 2 से 2 कटने पर x square का एक बार differentiation 2x और 3 upon 4 और x square का दो बार differentiation करोगे तो 2 मिलेगा और बाकी सबी ट्रम zero हो जाएगी solve करके आपको मिलेगा e की power 3x upon 8 x square minus 2x plus 3 upon 2 तो यह जो है हमारा आज में pi हो जाएगा फिर आप इसमें cf or pi को जैसे ही add करोगे वही आपका general solution हो जाएगा तो यह हमारा method number 4 होता है भई इसमें हमारा एक question बचा है important question उसको भी मैं करा देता हूँ आपको example number 6 यह last होगा इस method का बाकी आप अपने आप solve करेंगे solve d square minus 2d plus 4 y is equal to e की power x cos x plus sin x cos 3x इस question आपका दू बार exam में आया है और important question माना जाता है इसको बहुत जाला 2010, 2018 तस नंबर में आता है और इसमें method 2 भी यूज होगा और method 4 भी यूज होगा सबसे पहले हमें auxiliary equation बनानी होती है auxiliary equation बनाकर यहाँ पर जो d की value आएगी here auxiliary equation is d square minus 2d plus 4 equal to 0 जब आप सिर्धरा चरहूर लगाके यहाँ पर d की value निकालेंगे तो वह आएगी 1 plus minus i root 3 तो cf हमारा हो जाएगा यहाँ पर e की power x और c1 cos root 3x plus c2 sin root 3x complex root के लिए होता है अब मैं यहाँ पर pi find करूँगा और अगर pi की हम बात करें तो यह आपको दिया है d square minus 2d plus 4 और यह आपको दिया है e की power x cos x plus sin x और cos 3x पहले दोनों ट्रम को अलग-अलग हम कर लेंगे है ना लेकिन अलग-अलग करने से पहले आपको हम बता दूँ जो second ट्रम यहाँ पर दिया है sin x cos 3x इसके लिए कोई method नहीं है तो इसको हम method इसमें लग जाए उसके लिए इसको हमें उस फॉम में ले जाना पड़ेगा उस फॉम में लाने के लिए हम क्या करेंगे यहाँ पर 2 से multiply और 2 से divide कर देंगे तो यह formula बन जाएगा आपका यह formula बनेगा 2 cos 3x sin x यानिकि 2 cos sin b का यह formula बन जाएगा और जब आप इसमें 2 cos sin b का formula लगाओगे 2 cos sin b का formula यहाँ पर लगेगा तो 2 cos sin b का formula होता है sin a plus b और minus sin a minus b तो यह हो जाएगा 1 upon 2 sin a plus b यानिकि sin 4x और sin a minus b यानिकि sin 2x अब यह तियनों टरम अलग-अलग हो जाएगी और simply हम इसमें P.I. निकाल सकते है d square minus 2d plus 4 e की power x cos x अलग हो गया 1 upon 2 d square minus 2d plus 4 sin 4x अलग हो जाएगा और minus 1 upon 2 1 upon d square minus 2d plus 4 और यह sin 2x हमारा अलग हो जाएगा अब हम तीनों टरम को अलग-अलग करतेंगे तीनों टरम को अलग-अलग करने के बाद हम इसको आगे प्रोसीड करना है अपने methods को यूज करते हुए फर्स्ट रम में जो method हमारा लगेगा फर्स्ट रम में जो हम यहाँ पर method लगाएंगे वो लगेगा fourth method fourth method यह कहता है कि e की power x को हम पीशे ले जाएंगे और d को d plus 1 से replace कर देंगी जो की मैंने किया है देखो यहाँ पर और इधर बचा रहे जाएगा हमारा cosec plus second ट्रम में d square को minus a square रखा जाता है और यहाँ पर minus a square की जो value होगी वो minus 16 होगी तो 1 upon 2 d square की जगब पर minus 16 और यह आपको मिला है minus 2 d plus 4 सेम रहेगा और यह sine 4 x ऐसे ही third drum में भी हम d square को minus 4 रखेंगे तो यह मिलेगा minus 4 minus 2 d plus 4 और यह sine 2 x ठीक है अगर first drum की बात करें तो e की power x first drum को यदि आप open करते हो तो open करने पर whole square open करने पर यह आपको देगा 1 upon d square plus 3 और second drum को अगर आप solve करेंगे तो यह मिलेगा आपको solve करके plus के 1 upon 2 और यहाँ से मिलेगा आपको minus 12 और minus 2 d यानि के minus 2 common लेने पर minus 2 common लेने पर यह आपको d plus 6 मिलेगा और जब minus 2 बाहर common लोगे तो यह minus 1 upon 4 हो जाएगा और यह होगा आपका 1 upon d sin 4x ऐसे ही last drum में solve करके 4 से 4 कटेगा minus 2 बाहरा के plus 1 upon 4 हो जाएगा और यह आपका 1 upon d sin 2x बचेगा ठीक है अब first drum में जब आप d square को minus 1 लखोगे तो यह minus 1 plus 3 0 नहीं बनेगा तो answer मिल जाएगा यहाँ से second drum में हम d square बनाने के लिए conjugate यानिके d minus 6 से multiply तो d minus 6 से divide करेंगे तो यह d square minus 36 हो जाएगा sin 4x और last drum में 1 upon 4 तो बाहर है जब sin 2x का आप integration करोगे तो वो आएगा cos 2x upon minus 2 ऐसे ही जब आप first drum को आप complete solve कर लेंगे तो यह मिलेगा e की power x upon 2 cos x और यहाँ पर भी d square को हम minus के 16 रख देंगे minus 16 और minus 36 यह minus 16 और minus 36 जब आप solve करोगे तो आपको minus के 52 मिलेंगे इसको हम ऐसे भी लिख सकते है d sin 4x अंदर ले जाएंगे 6 sin 4x और upon में हमें मिलेगा minus के 52 और यह minus 1 upon 8 cos 2x और d का मतलब आप जानते हैं differentiation होता है तो e की power x upon 2 cos x फर्स टरम से मिलेगा और जब second टरम को आप solve करेंगे तो यह मिलेगा आपको plus 1 upon 4 upon 52 और it means 4 cos 4x minus 6 sin 4x minus 1 upon 8 cos 2x बस अब simply solve करना है आपको e की power x upon 2 cos x और उपर से जब आप यहाँ पर 2 common लेके काटोगे तो यह आपका 56 to 26 बचेगा 26 multiplied 4 104 हो जाएगा और उपर बचेगा 2 cos 4x minus 3 sin 4x और minus 1 upon 8 cos 2x और last में हम CF or PI को जब add करेंगे तो आपको इसका complete solution यानिके general solution मिल जाएगा तो इस तरीके से आप method 4 को use कर सकते है method 4 में क्या होता है e की power ax और vx को x का function होता है जिसमें हम d को d plus a से replace करते है e की power x को back side ले जाते है और vx के लिए पुराने जो 3 method है वो use करते है next lecture में मैं आपको method number 5 बताऊँगा उस method में और इस method में इतना अंतर है कि यहाँ पे तो e की power ax vx होता है वहाँ पे x into vx हो जाएगा है ना तो next method next method बिल्कुँ सेम ही है ऐसा ही है ना बस थोड़ा संतर है उसमें method का तो उसकी पहचान आपको करनी आनी चाहिए thank you for